नमस्कार, मैं सीमा, दूरदर्शन के युवा जगत कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। एक बार एक बच्चा अपने पापा के साथ पतंग उड़ा रहा था। बच्चे ने देखा पतंग बहुत ऊँची उड़ रही है, पर डोर उसको रोक दे रही है, ज़्यादा ऊँचा नहीं उड़ने दे रही है। तो वो अपने पापा से बोलता है कि पापा अगर अपन डोर को काट देंगे तो पतंग बहुत ऊँची उड़ेगी। पापा ने कहा ट्राई कर लेते हैं, और पापा ने डोर काट दी। पतंग एक बार तो बहुत ऊँची गई लेकिन फिर गिर गई। तब पापा ने बच्चे को समझाया कि बेटा ऊँचा उड़ने के लिए आपको अपने रूट्स के साथ जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है। जब तक हम रूट्स और अपनी सपोर्ट सिस्टम के साथ नहीं जुड़े रहेंगे तो हम ज़्यादा ऊँचा नहीं जुड़ पाएँगे। और अभी पेंडेमिक के समय में जो बच्चों के रूट्स और सपोर्ट होता है स्कूल और टीचर्स, उनके साथ उनका कॉम्बिनेशन नहीं हो पा रहा है, दूर दूर हो गए ऑनलाइन के कारण। तो आज इसी विषय पे हम लोग बात करेंगे हमारे जो गेस्ट हैं श्री रघुनाथ मुखर्जी सर से। नमस्कार सर, हमारे स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार। Thank you.
आ, सर, जो अभी पेंडेमिक का टाइम चल रहा है और बच्चे समझ नहीं पा रहे कि हम क्या करें, और हमारा देश तो बहुत ब्लेस्ड है क्योंकि हमारे यहाँ सबसे बड़ी यूथ की पॉपुलेशन हमारे देश में है, करीब 22 करोड़ यूथ है हमारे देश में, और इन्हीं की स्टडीज़ हैम्पर हो रही है। अब इनकी स्टडीज़ हैम्पर हो रही है तो ये क्या करें, कैसे इनके हाथ में देश का भविष्य भी सुरक्षित हो और इनका भविष्य भी सुरक्षित हो?
ये बहुत अच्छी शुरुआत करी आपने प्रश्नों की श्रृंखला में कि प्रतिशत जनसंख्या के अनुसार भारत सबसे युवा देश है पूरे विश्व में, और इसलिए हमको एडवांटेज सबसे ज़्यादा है। पर पेंडेमिक की स्थिति में जिस तरीके से युवाओं के सीखने की प्रक्रिया में एक कॉमा लगा है, इसलिए सबसे ज़्यादा खतरे की स्थिति में भी भारत ही है। तो ए, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा ये। अब आ, जब हमको ये पता रहता है कि हमारी स्थिति खराब हो सकती है, क्योंकि युवा वर्ग सबसे ज़्यादा इस देश में रहता है, उनके कंधों पे देश का भार होगा, और वो कंधे मजबूत कैसे होंगे? अच्छी शिक्षा से, अच्छे मानसिक, बौद्धिक और शारीरिक स्वास्थ्य से। अभी अगर हम सब देखें 2020 मार्च से जो स्थिति हमारे देश में क्रिएट हुई है, उसमें ये स्पष्ट हो गया है कि ये युवा वर्ग की जो शिक्षा और सीख सीखने की जो प्रक्रिया थी, उसमें निश्चित रूप से बहुत बड़ी बाधा उत्पन्न हो गई है।
जी। जी।
और पूछे फिर मैं और बताता हूँ।
सर, जो एक बात होती है कि स्टूडेंट्स खाली पढ़ाई के लिए स्कूल नहीं जाते, एक ओवरऑल जो कैरेक्टर बिल्डिंग होता है वो उनको स्कूल से मिलता है। तो सर अब इस कैरेक्टर बिल्डिंग में क्या फ़र्क पड़ा इस ऑनलाइन और पेंडेमिक के कारण?
जब बच्चे विद्यालय में आते हैं तो हम कहते हैं लर्निंग टू लर्न, वो सीखना सीखते हैं। लर्निंग टू बी, वो स्वयं को अपने आप को जानते हैं, वो कौन है, कैसे हैं, कैसे जानते हैं?
जी।
इंटरैक्शन जब बच्चों से होता है, विभिन्न प्रकार के उनके क्रियाकलाप होते हैं जिसमें बच्चे अपने स्वयं के साथ कंपटीशन करते हैं और वो आ, सीखते हैं।
जी।
ये जितनी भी प्रक्रियाएँ विद्यालय में होती है वो वो टेंडर एज के लिए शुरू होती है।
जी।
तीन साल की उम्र में बच्चा स्कूल आता है और अठारह साल की उम्र में जाता है।
हुँ, हुँ। जी।
तो ये सबसे नाजुक दौर होता है, बड़ी लचीली मिट्टी होती है जब बच्चे सीखते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
इसलिए इस सीखने की प्रक्रिया जो होती है, जिस उम्र में इसको हम प्रयोग करते हैं, उसमें ये कच्ची मिट्टी होते हैं तो इनको कई बार तोड़ा मरोड़ा जोड़ा जाता है।
जी।
इस प्रक्रिया में क्या होते हैं कि ये बच्चे तैयार होते हैं समाज के लिए, और विद्यालय जो है वो पढ़ाई लिखाई खेलकूद कर रही इन इनके माध्यम से चरित्र का निर्माण है।
जी। हुँ, हुँ। जी, तो
अब जिस देश में सबसे पूरे विश्व के सबसे ज़्यादा युवा वर्ग रहते हैं, वहाँ बच्चे विद्यालय महाविद्यालय में नहीं जा रहे हैं और जो प्रक्रिया साधारण प्रक्रिया होती है उससे हट गए हैं। इसलिए जो चरित्र का निर्माण है उसकी स्थिति बदल चुकी है।
जी।
क्योंकि विद्यालय में जब चरित्र का निर्माण होता है कि इंडिविजुअल का, व्यक्ति विशेष का, तो वही सामूहिक रूप लेके समाज का होता है और वही चरित्र निर्माण देश का होता है। तो आज मैं ये कहूँगा कि देश के चरित्र के निर्माण में निश्चित रूप से कुछ कॉमा लगा है, फुल स्टॉप बिल्कुल नहीं लगा है।
जैसे ये पहले होता था कि जॉइंट फैमिलीज़ होती थी, फिर अलग होते थे, तो बच्चे कुछ चीज़ें सीखने से वंचित रह जाते थे।
जी जी
और अभी तो स्कूल इनकी एक बहुत बड़ी जॉइंट फैमिली होती है और इन लोग उससे वंचित होते जा रहे हैं।
जी
तो कहीं न कहीं कॉमा तो चलिए लगा है लेकिन अ, कुछ ना कुछ तो इसका भी तरीका निकल जाएगा सर।
निश्चित रूप से निकलेगा। अभी देखिए पेंडेमिक की स्थिति में हम ये देख रहे थे कि मिनिमम क्या पॉसिबल है।
जी।
हम मिनिमम कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे चल रहे थे कि बच्चों को सीखने में नुकसान ना हो। फायदे तो निश्चित रूप से बहुत कम हो गए हैं, क्योंकि जब बच्चे विद्यालय आते हैं ना, पूरे उन लोग को अपने जीवन का आनंद प्राप्त होता है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
वो अपने हम उम्र बच्चों के साथ वो खेलते कूदते हैं, लड़ते झगड़ते हैं, वाद विवाद करते हैं। तो इस तरीके से उनको जो जीवन का आनंद है सीखने का, वो प्राप्त होता है और ये उनके मानसिक, शारीरिक, बौद्धिक विकास के लिए बहुत ज़रूरी है, जिसमें अभी काफ़ी कुछ रुका हुआ है।
जी।
हालांकि धीरे धीरे ये काफ़ी खुल गया है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो अब ये लग रहा है मुझे कि जिस तरीके से पेंडेमिक बिहेव कर रही है, बहुत जल्दी हमारे बच्चे साधारण प्रक्रिया में वापस आ जाएंगे।
हुँ, हुँ। चलिए ये तो बहुत अच्छी बात है सर, लेकिन अभी एग्ज़ाम्स का टाइम पास है और बाकी बच्चे तो चलो फिर भी थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, लेकिन टेंथ ट्वेल्थ की एग्ज़ाम्स में तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। तो अब इनका क्या कुछ पैटर्न चेंज हो सकता है या पढ़ाई का इन लोग क्या करें पढ़ाई के लिए? कंफ्यूज हो रखे हैं सब।
हाँ बिल्कुल कंफ्यूज होना वाजिब है। आ, क्योंकि हम भी एक वक्त था जब स्कूल जाते थे और वो इम्तहान एक ब्लैक बॉक्स होता था। बड़े दुर्भाग्य का विषय है ये कि जो हमारे इम्तहान होते हैं वो लर्निंग बेस्ड नहीं होते हैं, वो आपने कितना मग कर लिया है।
जी। हम्म हम्म।
आ, तो ये बड़ा मुश्किल है। एनालिसिस जब हम करते हैं बच्चों को तो अभी हम ये देख रहे हैं कि बच्चों ने अपने आ, कुछ और तरीके निकालने ऑनलाइन होने के कारण, जो कि काफ़ी मुझे ऐसा लगता है कि कैरेक्टर बिल्डिंग में कॉमा है।
जी।
<laughs> बच्चे काफ़ी बच्चे उन साधनों का प्रयोग करने लगे हैं जो उनको नहीं करना चाहिए, क्योंकि बच्चों को फोकस करना चाहिए लर्निंग में।
हम्म हम्म हम्म, जी।
एग्ज़ाम में मार्क्स बेस्ड एग्ज़ाम होने के कारण हमारे बच्चे फोर्स्ड हो रहे हैं कि वो दूसरे तरीकों का इस्तेमाल करके ज़्यादा मार्क्स लेना चाहते हैं। पर मैं सलाह दूँगा बच्चों को कि आप सीखें, आपके करिकुलम में जो है उसको आप अच्छी तरीके से जाने सीखें, वही आपको जीवन में काम आएँगे। आपके द्वारा अर्जित मार्क्स जो हैं वो बहुत काम नहीं आते हैं। तो प्लीज़ फोकस आप अपने पूरा फोकस करिए अपने अध्ययन अध्यापन पर, ईमानदारी से पढ़ाई करिए। जो नहीं आता ऑनलाइन में भी शिक्षकों से पूछ सकते हैं और घर से मदद लें, इंटरनेट पे सर्च करें, पर चीज़ों को अच्छे तरीके से सीखें। केवल चीज़ों को इस तरीके से नहीं बटोर लें आप कि आपको मार्क्स अच्छे मिल जाएं। आपका ज्ञानवर्धन होना चाहिए, किसको ध्यान रखें आप।
सर जब मार्क्स की बात हुई तो एक जो अभी बहुत कॉमन चीज़ है कि अभी क्या हो रहा है कि जो ट्वेल्थ के मार्क्स हैं तो कॉलेजेस वाले इसको एडमिशन के लिए कंसिडर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कोविड के मार्क्स हैं, उन लोग भी ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं। तो इन लोगों को बहुत सारे एंट्रेंस एग्ज़ाम देने पड़ सकते हैं। हर स्कूल अपना एक कॉलेज एक अलग एंट्रेंस एग्ज़ाम ले रहा है, तो बच्चे क्या करें?
आ, बच्चों को सेलिब्रेट करना चाहिए। मुझे लगता है ये वरदान हो गया है। अगर आ, किसी बच्चे का सपना एक पर्टिकुलर कॉलेज में एडमिशन लेने का, और अगर उस कॉलेज में एडमिशन का क्राइटेरिया केवल क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स हों, तो हमारे लिमिटेशंस बढ़ जाते हैं।
हम्म हम्म। जी।
क्योंकि अब क्लास ट्वेल्थ में या टेंथ में किसी भी क्लास में देखिए, हमने बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाया है और ऑफलाइन एग्जाम ले रहे हैं।
जी।
टर्म वन जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप है, टर्म टू एग्जाम जो है वो डिस्क्रिप्टिव होगा, सब्जेक्टिव होगा।
ओके। हम्म हम्म।
अब इसमें क्या है कि ये काफ़ी आसान नहीं है बच्चों के लिए, लिखना छूट गया है, दो साल का गैप हो गया है।
हाँ, लिखना भी छूट गया है।
अच्छे से अच्छे विद्यार्थी हम देख रहे हैं अस्सी नब्बे प्रतिशत के ऊपर पेपर को ख़त्म नहीं कर पा रहे। ऐसा नहीं कि उनको आता नहीं है, पर वो कर नहीं पा रहे हैं।
जी।
तो अगर कॉलेजों ने डिक्लेयर कर दिया कि हमारे एंट्रेंस एग्जाम होंगे, तो बच्चे बहुत अच्छे से मन लगा के पढ़ें, डरे ना कि क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट कैसे आएगा।
हम्म हम्म।
जब बहुत आप बहुत अच्छे से मन लगा के पढ़ेंगे और सीखेंगे, तब क्या होगा, ट्वेल्थ का रिजल्ट बुरा नहीं आएगा, अच्छा आएगा।
हम्म हम्म।
प्लस आपका जो ड्रीम कॉलेज है वहां पर भी एडमिशन मिलेगा और भविष्य आपका उज्जवल होगा।
मतलब जो नेगेटिव सोच रहे थे, सही मायने में वो उन लोगों के लिए पॉजिटिव इफ़ेक्ट लेके आ रहे हैं।
बिल्कुल पॉजिटिव है, नेगेटिव बिल्कुल ना सोचें आप, बिल्कुल नेगेटिव ना।
जी।
आपको एक और मौका मिल रहा ना, आप क्लास ट्वेल्थ की तैयारी करें, वो आपकी तैयारी आपके बैंक में जमा आपके पास, उसके बाद आपको थोड़ा वक्त और मिल जाएगा, पंद्रह बीस दिन का, एक महीने का, आप फिर दबा के तैयारी करें।
जी। हुँ, हुँ।
फिर आपके पास एक अनुभव होगा क्लास ट्वेल्थ के दो इम्तिहान देने का। यूनिट वन आप दे चुके हैं, यूनिट टू आप देंगे, आपके पास दो इम्तिहान लिखने का अनुभव होगा।
हुँ, हुँ।
और किसी भी कॉलेज में जो सिलेबस होगा एंट्रेंस टेस्ट का, वो आपका क्लास ट्वेल्थ का होगा, तो आप बिल्कुल रम जाएँगे और चमकते रहेंगे उस वक्त। पर हाँ, तैयारी ना छोड़ें और अपने फिजिकल हेल्थ का जरूर ध्यान रखें।
हुँ, हुँ।
अभी डर के मारे घर के अंदर बैठ जाएँगे और बिल्कुल खूब तला वला खाएँगे और तबीयत खराब हो जाएगी तो बहुत मुश्किल होगी, क्योंकि अब वेदर जंक्शन आने वाला है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
फरवरी मार्च वेदर जंक्शन होता है, बहुत सारे बच्चे बीमार होते हैं, फ्लू ऑलरेडी चल रहा है, तो आपको अपने हेल्थ का ध्यान रखना है। अगर आप बाहर नहीं निकल सकते, बहुत कंजस्टेड एरिया में रह, रहते हैं, आप योगा करें घर में, मेडिटेशन करें, बहुत आवश्यक है।
जी।
अब हमको लाइफ स्टाइल बदलना पड़ेगा, <laughs> हमको इस फ्लू के साथ जीना सीखना पड़ेगा और हमको अपने अंदर परिवर्तन लाना पड़ेगा।
जी, तो सर जो बहुत सारे बच्चे मार्क्स के लेके पैनिक हो रहे हैं अभी, बहुत ज़्यादा डर जा रहे हैं कि उनको समझ में नहीं आ रहा है कि हम अपने आप को कैसे मेंटेन रखें, चीज़ों को कैसे मेंटेन रखें, तो उनको क्या करना चाहिए पैनिक के लिए?
अभी ये पैनिक होने का सबसे बड़ा कारण है कि हमारा जो समाज है किसी बच्चे की काबिलियत को उसके द्वारा प्राप्त करे गए मार्क्स पे ही जज करता है। ये बहुत दुर्भाग्य है। तो आ, समाज को जज करने दीजिए, आप परेशान मत होइए। आप अपने ज्ञानवर्धन के लिए पढ़ाई करें, ट्वेल्थ में आप कोशिश करें मैं अच्छा करूँगा। और एक बात का आप ध्यान रखें कि आपका जो कंपटीशन है वो केवल आपके अपने साथ है, किसी दूसरे के साथ नहीं है। और अगर आप इस बात को ध्यान में रख के अपनी पढ़ाई करेंगे तो हर दिन आप विजेता बन के उभरते रहेंगे, हर दिन अपने पे जीत हासिल करते रहेंगे और जिंदगी में आगे बढ़ते रहेंगे आप।
सर अ, अभी इंटरनेट पे भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, कुछ स्कूल में पढ़ रहे हैं, तो इतनी वास्ट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। अब बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है कि वो अपना टाइम मैनेजमेंट या फिर प्रोक्रेस्टिनेशन जो बच्चों की बहुत कॉमन प्रॉ बच्चों की क्या हर वर्ग की एक कॉमन प्रॉब्लम है, वो उसके लिए कैसे डील करें?
प्रोक्रेस्टिनेशन जो है वो हमारे कैरेक्टर का पार्ट है। हम टालना चाहते हैं, आज नहीं कल कर लूँगा। मैं छोटे छोटे वीडियोस आते हैं बड़े सीखने में होते हैं, जैसे अभी देख रहे हैं कि कोविड का जो वैक्सीनेशन हो रहा है, लोगों को पकड़ रहे हैं दौड़ दौड़ के, अब वो भाग रहे हैं कि आज नहीं बाद में लगा लूँगा, कल लगा लूँगा, आज छोड़ दे मुझे, मैं कल करूँगा।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
देखिए कल नहीं आता कभी, कभी कल नहीं आता। जो करना है आप करें, बिल्कुल चीज़ों को टाले ना। और अगर समस्या है तो उसे भिड़ जाएँ उससे आप। अंग्रेजी में कहावत है, catch the bull by its horn.
आप कभी भी बुल को पकड़ते हैं तो दुम से ना पकड़ें, उसको सींग से पकड़ें। इसका कहने का क्या मतलब है? मैंने मतलब ये नहीं है कि आप जाके बुल को पकड़ने की कोशिश करें। बुल है एक समस्या, उसका समाधान क्या करना है, हेड ऑन उसको सामने से उसको मीट करिए, सॉल्व करने की कोशिश करिए। ज़रूरी नहीं है कि आप पहले प्रयास में सक्सेसफुल होंगे, आप फेल होंगे। अगर आप पहले दूसरे तीसरे प्रयास में फेल होते तो सेलिब्रेट करिए, आपको ज़्यादा सीखने मिल रहा है। ऐसी प्रकृति ने कोई भी ताला नहीं बनाया है जिसकी चाबी ना हो। हर समस्या का समाधान है, बशर्ते हमारे अंदर विश्वास हो कि मैं जूझ के इस समस्या का समाधान निश्चित रूप से करूंगा। बिल्कुल प्रोक्रेस्टिनेशन ना करें, आप तैयारी करते रहें, रोज तैयारी करें, क्योंकि आपका कंपटीशन आपके दोस्तों के साथ, विद्यालय के बच्चों के साथ, शहर या देश के बच्चों के साथ नहीं है। आपका कंपटीशन आपके स्वयं के साथ है।
सर, बहुत सारे बच्चे जो है ना वो कॉम्पिटिटिव स्पिरिट को लूज़ कर दिए हैं। जो अभी हमारी थोड़ी देर पहले बात हुई थी कि कुछ बच्चों के मार्क्स बहुत ज़्यादा ज़्यादा आ जा रहे हैं, तो जो बहुत सारे अच्छे बच्चे हैं जिनको कि आता है, नॉलेज है, उनके अगर मार्क्स कम हो जाते हैं तो वो कैसे अपनी कॉम्पिटिटिव स्पिरिट को बरकरार रखें?
बच्चों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि मैंने जो सीखा है वो सही है और समय आने पे ये मेरे लिए उपयोगी होगा। जब आप अपने मार्क्स को दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं तब ये दुखदाई हो सकता है, और अगर सुख दे रहा है तो कम समय के लिए दे रहा है, क्योंकि ऐसा कोई चैंपियन बना ही नहीं कि उससे अच्छा चैंपियन ना बने। तो आप कृपया अपने आप को मार्क्स के बेसिस में, एग्जामिनेशन के मार्क्स के बेसिस में बिल्कुल कंपेयर ना करें। आप ईमानदार रहें, हर वक्त यहाँ हाथ रख के देखिए कि जो आपने सीखा है, आपने जो अभ्यास किया है, आपने जो प्रयास किया है, क्या आपके रिजल्ट वैसे आए हैं। कई बार बच्चे बहुत अच्छी तैयारी करते हैं, बहुत प्रयास करते हैं, बहुत अभ्यास करते हैं, पर इम्तिहान के दौरान बीमारी हो गई,
जी।
उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। क्या वो बच्चे जीवन में सफल नहीं होते हैं? वो बच्चे ज़्यादा सफल होते हैं। और ये हम पिछले 33 सालों से देख रहे हैं कि आपके एक इम्तिहान का रिजल्ट आपके ज़िंदगी की धारा को नहीं तय करता है, आप स्वयं तय करते हैं।
जी।
और जिस दिन जागोगे, जिस दिन ठान लोगे कि मुझे अच्छा करना है, उस दिन से नई धारा शुरू हो जाएगी।
आ, सर ये तो ऐसे हो सकता है ना कि जब आदमी एक बार फेलियर फेस करता है और उससे उबरता है तो उसको नई चीज़ें समझ में आने लग जाती है कि लाइफ को कैसे फेल फेस करना है।
बिल्कुल।
सर जब यही बात चल रही थी तो बहुत सारे बच्चे भी डिप्रेशन में भी जा रहे हैं, टाइम ऐसा है और प्लस उनको भविष्य अपना अनिश्चित दिख रहा है उनको, तो वो डिप्रेशन के साथ कैसे डील करें, वो कहाँ से हेल्प लें डिप्रेशन के लिए अपनी?
जी। जहां पर भी <clears throat> बच्चों को घर में संवाद नहीं मिलता है,
जी।
जहां पर भी बच्चे अपने शिक्षकों से बात नहीं कर पाते हैं, वहीं पे डिप्रेशन नाम की एक जो कुछ सालों से चीज़ है वो ग्रो कर जाती है। हम भी स्कूल में गए थे, हम भी एक परिवार में रहे जहाँ भाई बहनों की संख्या बहुत होती थी।
हुँ। जी।
तो आजकल भाई बहनों की संख्या कम होती, छोटे परिवार हो गए, तो डिप्रेशन कॉमन चीज़ है। डिप्रेशन की दवाई जो हमारे वक्त में थी, जब हम विद्यालय गए थे तो शिक्षक का डंडा होता था, पापा के थप्पड़ होते थे, माँ के बिल्ले होते थे।
हुँ, हुँ, हुँ।
आजकल वो हट गए हैं, कानूनी रूप से इस्तेमाल नहीं होते और होने भी नहीं चाहिए, मैं बिल्कुल विश्वास नहीं करता।
हुँ, हुँ, हुँ।
मेरा कहने का मतलब है कि बच्चों का इंटरेक्शन दूसरों के साथ अगर ज़्यादा होगा, अच्छा होगा, तो डिप्रेशन नाम की कोई चीज़ होगी नहीं।
हुँ, हुँ।
डिप्रेशन के एक और कारण है कि हमारी जब हम अपने आप को अपनी काबिलियत से ज़्यादा आंक लेते हैं, जब हम प्रयास नहीं करते हैं और हमारे को जो रिजल्ट मिलते हैं उसको हम देखते हैं, तब डिप्रेशन होता है। डिप्रेशन तब होता है जब हमारे पेरेंट्स हमको हमारी काबिलियत से ज़्यादा आंक के दिखाते हैं, तब डिप्रेशन होता है।
ओके, जी।
अगर हम यथार्थ के धरातल पे खड़े रहेंगे तो डिप्रेशन कभी नहीं आएगा।
हुँ।
और अगर आता भी है डिप्रेशन तो हर बच्चों को बात करना चाहिए, पेरेंट्स से बात करें, शिक्षकों से बात करें, रिश्तेदारों से बात करें, दोस्तों से बात करें। और बहुत अच्छा तरीका जो मैंने अपना अपने विद्यालय में अपनाया, जिन बच्चों को प्रॉब्लम होती है मैं उनको कहता हूँ आप डांस में जाइए, आप ड्रामा में जाइए, नहीं जा सकते हैं, एक्टिविटीज़ नहीं है, आप वॉक करने जाइए, आप दौड़ लगा के आइए, आप रोज 40 मिनट दौड़िए ना, डिप्रेशन नाम का भूत भागेगा आपसे, कभी नहीं आ सकता आपके पास।
जी। हुँ।
जब हम अपनी शारीरिक एनर्जी को कम करते हैं, शरीर में मानसिक और शारीरिक दो एनर्जी होती है, तो होता है क्या है, जब हमारी मानसिक एनर्जी कम हो जाती है तब हम कहते हैं हम डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं, हमको भय लग रहा है, हम अनिश्चित है।
जी। जी।
तब क्या करना चाहिए, जो फिजिकल एनर्जी है उससे हमको मेंटल एनर्जी को फीडिंग शुरू करना चाहिए। तो जैसे ही आपको डिप्रेशन होता है तो आप दौड़ लगाइए, सुबह सुबह शाम दौड़ लगा के आइए, कुछ खेलिए अगर संभव है तो, कुछ योगा मेडिटेशन करिए, आपकी फिजिकल एनर्जी एलिवेट होगी और जैसे ही फिजिकल एनर्जी एलिवेट होगी आपके मेंटल एनर्जी को सप्लाई मिलनी शुरू कर देगी और आपको हैप्पीनेस फील होगा।
जी। जी।
ऑक्सीटोसिन आपके बॉडी से रिलीज होना शुरू हो जाएगा, वो केमिकल, और आपको अच्छा लगने लगेगा।
जी।
वो डिप्रेशन की दवा वही है। अदरवाइज अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाके डिप्रेशन का पिल लेते हैं, आपका डिप्रेशन कभी नहीं जाएगा। कृपया करके कभी किसी डॉक्टर के पास जाके डिप्रेशन के लिए पिल ना लीजिए, वो आपको भुला सकते हैं, आपकी समस्या को भुला सकते हैं, आपकी समस्या का समाधान नहीं कर सकते हैं। इसलिए समस्या से भागिए मत, भुलाइए मत, उसको सॉल्व करिए, उसे भिड़िए,
मतलब द- समस्या को साइड ट्रैक ना करके समस्या को भी फेस करें और फेस करके उसके रूट कॉज में जाके उसका निदान करें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और लेकिन सर इसके लिए पेरेंट्स को और टीचर्स को भी तो उन बच्चों को सपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है।
निश्चित रूप से पेरेंट्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। जब से पैंडेमिक की स्थिति है, बच्चे स्कूल में कम, घरों में ज़्यादा रह रहे हैं।
जी।
इसलिए पेरेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चों के साथ संवाद बनाए रखें, बच्चों की क्रियाकलाप को देखते रहें, क्या हो रहा है, एक एनकरेजिंग वातावरण बनाएँ, उनसे पूछे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। घर में एक ऐसा वातावरण दे कि बच्चे को अच्छा लगे, झगड़ा झंझट ना हो या बच्चे को परेशान है।
जी। हम्म हम्म।
थोड़ा बहुत बच्चों से काम भी कराएँ घर का, उनको स्वावलंबी बनाएँ। क्योंकि देखने मिला है कि बच्चे जो ट्वेल्थ क्लास पास करते हैं, मेजॉरिटी ऑफ बच्चे बड़े दूसरे शहरों में जाते हैं, उनको जीवन में सडनली चेंज आने से बेचारे परेशान हो जाते हैं।
जी बहुत ज़रूरी है हाँ। हम्म हम्म।
उनको बहुत वक्त लग जाता है कि उन्होंने घर में काम नहीं किया होता कभी।
जी।
बच्चे अपने मम्मी पापा को हेल्प करें, बिजनेस में हेल्प करें, नौकरी में हेल्प करें, घर के कामों में हेल्प करें, आपको अपने आप अच्छी फीलिंग आएगी, मैं किसी के लिए कुछ कर रहा हूँ। एक कोई सामाजिक काम करें, जब आपको एक सेंस ऑफ फुलफिलमेंट आएगा ना, तो डिप्रेशन नाम का भूत आपके पास कभी नहीं आ सकता है।
जी। मतलब जो ग्रेटिट्यूड वो शो करें और सोसाइटी के लिए भी कुछ करें, वहाँ के लिए भी अपना ग्रेटिट्यूड शो करें और लाइफ स्किल्स भी सीखें।
जी। बिल्कुल। बहुत ज़रूरी है, हाँ।
सर एक और चीज़ हो रही है अभी कि जो टीचर्स हैं, एक तो टीचर्स ने कभी ऑनलाइन के उनको भी नहीं पता था कि हमको कभी ऐसे पढ़ा पढ़ाना पड़ सकता है। पर जब वो स्कूल में जाते थे तो वो अपने घर से दूर हो जाते थे, तो वो उनका पूरा फोकस वहीं रहता था। अभी टीचर्स भी घर पे है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ गई है, तो उनकी भी मेंटल हेल्थ थोड़ी तो कहीं ना कहीं हैम्पर हो रही है, पेरेंट्स की भी हो रही है और स्टूडेंट्स की भी हो रही है। और इन सब के सारी चीज़ों के बीच में अ, सबसे ज़्यादा ज़रूरत शायद अभी स्टूडेंट्स की है, क्योंकि उनका भविष्य भी आगे आना है, टीचर्स और पेरेंट्स का तो आ चुका है।
जी।
तो अब इन सब के बीच में कैसे सामंजस्य स्थापित हो?
एक बहुत अ, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मैं पूरे विश्व के शिक्षकों को कोरोना वॉरियर्स के रूप में देखता हूँ, क्योंकि जब ये कोविड 19 का अटैक हुआ तो किसी को समझ में नहीं आ रहा था क्या करें।
जी।
मेडिकल साइंस भी हमने देखा था कि आ, उनको क्लू नहीं था क्योंकि नया वायरस था।
हम्म।
रिसर्च होने शुरू हो गए, साल भर से ज़्यादा लग गए, बहुत जीवन का लॉस हुआ। पर शिक्षकों के लिए भी एक अचानक पूरा सिनेरियो बदल गया। पर बड़ी दाद देनी पड़ेगी इस कम्युनिटी को, इस कौम को, शिक्षकों के कि कमर कस लिया। वो आदि नहीं थे ऑनलाइन पढ़ाने के लिए गैजेट्स के, 50% से ज़्यादा शिक्षकों को बहुत ज़्यादा गैजेट्स फ्रेंडली नहीं थे, पर बिना समय गंवाए उन्होंने इसकी ट्रेनिंग ली, सीखे और उन्होंने अपने घरों से क्लासरूम डिलीवरी शुरू करी।
हम्म हम्म। जी।
कारण क्या है पता है? उनको अपनी फिक्र नहीं थी, उनको फिक्र थी बच्चों की।
देश की फ़िक्र थी, चरित्र का निर्माण करना था, बच्चों को सिखाना था और उनको ये ज़िम्मेदारी थी उनके कंधे पे कि अगर मैं नहीं तो कौन करेगा इस बात को।
जी।
तो शिक्षकों ने ये जो कमाल कर दिखाया है, तो मैं ये कहूँगा कि डॉक्टरों के साथ साथ हमें रिकग्नाइज करना चाहिए कि शिक्षक भी कोरोना वॉरियर हैं, क्योंकि जीवन बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी, वॉरियर्स हैं।
डॉक्टरों ने जीवन बचाया, पर जीवन का जो एसेंस है ज्ञान, वो शिक्षकों ने उस ज्ञान की धारा को बहने दिया, रोका नहीं।
जी।
जितना भी हो सके, जिस माध्यम से भी हो सके, वो आ, वो धारा लगातार वो बहाते रहे, बच्चों के टच में रहे, आज भी टच में हैं और अगर ये स्थिति चलती रहेगी तो ज़रूर टच में बने रहेंगे बच्चों के।
जी।
तो ये अद्भुत परिवर्तन मुझे शिक्षकों के अंदर देखने मिला।
सर डॉक्टर बनाने के लिए भी तो शिक्षकों की ज़रूरत है, उसके बिना कैसे बनेंगे?
देखिए शिक्षक शिक्षक तो सब कुछ बनाने के लिए शिक्षकों की ज़रूरत है, चाहे डॉक्टर हो या इंजीनियर हो, पॉलिटिशियन हो, सीए हो, अच्छा इंसान हो, ख़राब इंसान हो, वो सब के लिए शिक्षकों की आवश्यकता है और शिक्षक की ज़िम्मेदारी है।
जी। जी।
यहाँ पे मैं शिक्षक केवल वो नहीं जो स्कूल में जाके टीचिंग करते हैं, शिक्षक वो माँ है जो घर पर है, शिक्षक वो पिता है जो घर पे है, शिक्षक वो भाई बहन पड़ोसी है जो आसपास है, शिक्षक वो वातावरण है, शिक्षक वो समय है।
जी।
ये सब हमको शिक्षा दिलाते हैं, हमको कुछ ना कुछ सीख देते हैं।
जी।
इसलिए हमको बहुत अलर्ट रहना है, सेंसिटिव और सेंसिबल होना है कि हमारी कैसी सिचुएशन है, मैं कैसे सीखूं और उसका इस्तेमाल करके अपने जीवन के पथ में आगे बढ़ूं।
जी।
मैं कुछ सीखूं इसलिए कि मैं दूसरे को कुछ सिखा सकूं, मैं कुछ पाऊं इसलिए कि मैं दूसरे को दे सकूं। हमारा देश इसलिए महान है।
जी। आ, सर आपने हमको बहुत अच्छी जानकारी दी, हमारे स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
दर्शकों, हम लोग कोई भी सीन को चेंज नहीं कर सकते, बाहर जो हो रहा है सब चीज़ हो रहा है, लेकिन हम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे कि अगर सूरज बहुत गर्म है और हम कंप्लेन करते रहे कि हमारे पैर क्यों जल रहे हैं, उसकी जगह हम कंप्लेन छोड़ के अपने जूते पहन लें और अपने पैरों को सेव कर लें। तो इसी तरीके से पेंडेमिक की सिचुएशन भी हम चेंज नहीं कर सकते, लेकिन हम अपने आप को बेटर इक्विप कर सकते हैं ताकि हम इन चीज़ों से बेटर डील कर सकें। और हमारे साथ रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी इसी कड़ी में हम आपसे मिलते रहेंगे। नमस्कार।